सो cache files के बारे में तो आप सबने सुना होगा। जब भी आप फ़ोन वगैरह पे या किसी भी चीज़ पे कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हो तो बैकग्राउंड में उसकी कैश फाइल्स तैयार होते रहती है। बहुत लोग इसे कैचे फाइल्स भी बोलते हैं, बहुत लोग कैच भी बोलते हैं, पर इसका जो मेरे हिसाब से सही प्रोनाउंसिएशन होता है वो कैश होता है। तो कैश फाइल्स देखो सिस्टम में भी होता है भाई, अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर वगैरह भी यूज़ करते हो तो जितने भी एप्लीकेशन आप गेम्स वगैरह खेलोगे या जो भी एप्लीकेशन यूज़ करोगे तो उसमें भी बैकग्राउंड में वो बहुत ज़्यादा तैयार होते रहता है और स्पेस लेते रहता है, जो कि आपको सिस्टम को, आपके सिस्टम को धीरे धीरे स्लो कर देता है। तो फोन का तो सिंपल सा तरीका होता है, आप जाते हो क्लीन अप कैश फाइल्स और आप क्लिक कर देते हो तो वो क्लीन हो जाता है। पर लैपटॉप और सिस्टम में आपको क्या करना है, ये सब पे काम करता है, विंडोज 10, 11 पुराने वाले, मतलब इसके लिए कोई वो स्पेसिफिक नहीं चाहिए। तो आपको यहाँ पे सर्च वाले बटन पे जाना है, यहाँ पे आपको टाइप करना है R U N run. Run कुछ ऐसा दिखेगा आपको, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और देखो ये मेरा पहले से किया हुआ है तो ये यहाँ पे लिख के आ रहा है prefetch. तीन चीजें होती हैं prefetch, यहाँ पे परसेंट temp परसेंट और जो तीसरा है वो है temp. तो ये मेरा पहले से ये तीनों मेरा लोडेड है, इसलिए मेरा लिखा हुआ आ रहा है, बस मुझे सेलेक्ट करके ओके करना है। पर आप जब पहली बार इसे खोलोगे तो आपको यहाँ पे टाइप करना होगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको पूरा पूरा टाइप करना होगा P R E F E T C H, prefetch. Prefetch type करके आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद ये आपसे एक परमिशन मांगेगा, यहाँ पे आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखो मतलब ये इतनी सारी जो फाइलें हैं ये बैकग्राउंड में बनी हुई हैं किसी ना किसी एप्लीकेशन के द्वारा। आप जो भी गेम्स खेलते हो या जो भी GTA वगैरह या कोई भी गेम खेलो या कोई भी एप्लीकेशन, जरूरी नहीं है गेम्स, कुछ भी आप यूज करते हो तो बैकग्राउंड में ये इतने तैयार होते रहते हैं। आपको सबको सेलेक्ट कर लेना है। और ये बेकार का मतलब बिल्कुल ही यूजलेस चीज़ है, आपका पीछे स्पेस भी लेती रहेंगी और आपके सिस्टम को धीरे धीरे स्लो भी करती रहती हैं। तो आपको यहाँ से शिफ्ट और डिलीट पे क्लिक करना है और इन सारे को डिलीट कर देना है। तो इससे होगा क्या कि जो आपका सिस्टम होगा वो काफी हद तक फास्ट हो जाएगा। देखा आपने 375 आइटम भाई, मतलब बहुत है। फिर आपको वापस से सेम चीज पे क्लिक करना है, यहाँ पे रन देखो पहले से लोडेड है, मैंने सर्च करा था अभी। prefetch एक बार हमने कर लिया, अब आना है परसेंट और T E M P temp और फिर परसेंट वाला साइन, इस पे क्लिक करना और फिर ओके करना है। वापस से इतनी सारी है, इन सबको आपको फिर से सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद वही चीज शिफ्ट प्लस डिलीट और यहाँ पे जाके यस 92 आइटम्स। और अगर ऐसा किसी के भी सामने आता है तो आपको ये वाला ऑप्शन चूज कर लेना है। आ, यहाँ पे आएगा do this for all current items और यहाँ से स्किप कर देना है। तो ये चीज आपका क्लीन हो जाएगा। जितना होना होगा होगा, जो जरूरी होगा ये सिस्टम अपने आप रख लेगा। उसके अलावा अगर हम बात करें वापस से इसको सर्च वाले बटन पे आना है, यहाँ पे रन पे आपको क्लिक करना है। रन पे जाने के बाद ये भी हो गया। सबसे लास्ट वाला ऑप्शन बचा temp, T E M P, इसको करके ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर से इतनी सारी चीजें हैं, इन सबको सेलेक्ट करना है आपको और सेलेक्ट करने के बाद वही चीज शिफ्ट प्लस डिलीट और ये यस और do this for all current items और स्किप कर देना। तो जितने डिलीट जो जरूरी होगा ये रख लेगा, बाकी चीजें डिलीट कर देगा।
तो ये सिर्फ पहले बार का प्रोसेस है, मतलब आपको जब आप पहली बार करोगे रन पे आओगे और अगर एक बार आपने टाइप कर लिया, एक एक करके तीनों चीजें टाइप कर ली, उसके बाद आपको सिर्फ यहाँ से सेलेक्ट करना है और तीनों में से किसी को भी करके ओके करना है, तो आप डायरेक्ट उस पेज पे पहुंच जाओगे। इससे आपका सिस्टम काफी ज्यादा फास्ट हो जाएगा। और आपको ये जो चीजें है वो एक आध महीने में करती रहनी चाहिए, क्योंकि बैकग्राउंड जो होता है जितना ज्यादा क्लीन रहेगा आपके सिस्टम का परफॉर्मेंस उतना ज्यादा बढ़िया रहेगा। तो बस आज की video में यही बताना था मेरे को। उम्मीद करता हूँ आपकी video काम आएगी। और बस आप चैनल पे जाने से पहले Subscribe कर देना, वीडियोस को लाइक करना, जितना हो सके शेयर करना और ऐसे ही प्यार बनाए रखना। तब तक मिलता है आने वाले वीडियोस में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.